स्वागत है सभी दर्शकों का ग्रेट श्रावस्ती चैनल पर। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको पूरे उत्तर प्रदेश की खबरें हमारे चैनल से मिलती रहें। घंटी का बटन दबाइए ताकि हर खबर का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और जानकारी के लिए आपको बता दें दोस्तों कि 36 घंटे से ज़्यादा बीत चुके हैं, लेकिन राप्ती नदी के किनारे से संदिग्ध परिस्थितियों में लापता हुए अंकित पांडे का कहीं से कोई सुराग हाथ नहीं लगा है। आज 15 तारीख है, कल 14 तारीख को पूरा दिन श्रावस्ती की पुलिस ने, श्रावस्ती की इकौना पुलिस ने तलाश करवाया, लेकिन कहीं से कोई सफलता हाथ नहीं लगी। पूरा दिन गाँव के लोग इस राप्ती नदी के कछार में अंकित पांडे को ढूंढते रहे। हो सकता कि अंकित पांडे रात में गया हो, उसे किसी जहरीले जीव ने काट लिया हो या किसी जंगली जीव ने उसके ऊपर हमला कर दिया हो, वो घायल हो, कहीं खेतों में पड़ा हो या गन्ने के खेत में पड़ा हो और बोल नहीं पा रहा हो, अचेत अवस्था में हो, या हो सकता है उसकी मृत्यु हो गई हो, तो कम से कम उसकी बॉडी तो मिल जाए। यही सोच करके श्रावस्ती पुलिस ने एक किलोमीटर राप्ती नदी का जो कछार का इलाका है, जो जंगली इलाका जिसको कह सकते हैं आप, बहुत ही भयानक इलाका है, चारों तरफ कटीली झाड़ियाँ हैं, कटीले पौधे लगे हुए हैं। और यहाँ पर मैं आपको रोकना चाहूँगा, इस वक्त मैं लाइव अपने चैनल पर इस वक्त नाव में खड़ा हुआ हूँ, रिपोर्टर नफीस सिद्दीकी यहाँ पर नाविक से बात कर रहा हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे इस बात का शक है कि अंकित पांडे इसी राप्ती नदी में डूब गया है, इसीलिए उसका मोबाइल फ़ोन स्विच ऑफ आ रहा है। यहाँ मैं नाविक से पूछ रहा हूँ कि उत्तर तरफ कौन सा गाँव पड़ेगा, यानी दूसरी तरफ कौन सा गांव पड़ेगा श्रावस्ती कटरा की तरफ। इसके आगे डिंगरा जोत पड़ता है, मथुरा घाट पड़ता है, उसके बाद जनपद बलरामपुर का ललिया थाना क्षेत्र आ जाएगा। और अक्सर देखा गया है कि हमारे श्रावस्ती के इकौना से जब भी कोई आंध्रपुरवा राप्ती नदी के पास से मझौआ, सुमाल, मनकौरा, लौकिया, नारायण जोत, यहाँ से कोई डूबता है तो अक्सर उसकी बॉडी जनपद बलरामपुर में मिलती है, क्योंकि ये मेरे साथ कई बार हो चुका है, मैं जा भी चुका हूँ। आप लोगों को याद होगा कि मूर्ति विसर्जन के दौरान जब दो सगे भाई डूब गए थे तो एक की बॉडी मनकौरा में मिल गई थी, लेकिन दूसरे भाई की बॉडी 16 किलोमीटर आगे जा कर के बलरामपुर जनपद में मिली थी। तो कहीं ना कहीं मुझे इस बात का शक है, क्योंकि राप्ती नदी भी है, मोबाइल भी उसका स्विच ऑफ हो गया है, लेकिन यहाँ पर दो लोगों ने पूरे दिमाग को डाइवर्ट करके रखा है। जो दो लोग नाव में बैठ करके अंकित के साथ गए थे, वही दो लोग सिर्फ कह रहे हैं कि अंकित को उन्होंने राप्ती नदी के दूसरे छोर पर, जहाँ पर वो झोपड़ियाँ बनी हुई है, वहाँ पर उन्होंने उसे विदा किया था, यानी उसे सियाब किया था, यानी वो दूसरी तरफ चला गया था, ये लोग दूसरी तरफ चले गए थे। बस पूरे गांव में खाली दो लोग ये बात बता रहे। जब हम वहाँ गए और हमने आसपास के लोगों से पूछताछ की, जब श्रावस्ती की इकौना पुलिस राप्ती नदी के कछार में उतर गई तो दूसरे तरफ जो ग्रामीण मिले, जो किसान मिले, जो झोपड़ी बनाकर रहते हैं, खेतों की रखवाली करते हैं, जब उनसे पुलिस ने पूछताछ की तो लोगों का कहना था कि अंकित पांडे को तेरह तारीख को उन्होंने रात में देखा ही नहीं है। जबकि अंकित पांडे जब भी खेतों की तरफ जाता था रात में, तो रास्ते में जो उसके नातेदार रिश्तेदार थे, जो जान पहचान वाले थे, उनसे हाल चाल पूछा करता था कि मैं आ गया हूँ। मोबाइल का जो लाइट है वो जलाते हुए जाता था।
लेकिन उस रात में ऐसा कुछ नहीं हुआ दोस्तों। बस खाली गांव में दो ही लोग हैं, एक व्यक्ति का नाम विनोद है, एक व्यक्ति का नाम शायद प्रदीप है, एक लड़का है और एक उसे उसके चाचा हैं। यही दो लोग नाव में सवार हुए थे और यही दोनों लोगों का कहना है कि राप्ती नदी के उस पार उन्होंने अंकित को देखा था। इन्हीं दोनों लोगों ने पूरे दिमाग को डाइवर्ट करके रखा है और कहीं ना कहीं श्रावस्ती की इकौना पुलिस इन दोनों लोगों के ऊपर इस वक्त डाउट कर रही है। आइए हम आपको दिखाते हैं किसकी बात कर रहे हैं। ये देखिए, जो लड़का इस वक्त पुलिस से बात कर रहा है, ये लड़का रात के आठ बजे अंकित पांडे के साथ नाव में बैठा था और ये सही सलामत घर आ गया है, लेकिन अंकित पांडे घर नहीं आया है, उसका कहीं से कोई पता नहीं चल रहा है। और ये इस वक्त पुलिस इनसे बातचीत कर रही है, अभी तो ठीक ठाक से बातचीत कर रही है, लेकिन जानकारी मिली है कि रात को ही श्रावस्ती की इकौना पुलिस ने दो लोगों को उठा लिया है और दोनों लोगों से ले जा कर के थाने पर पूछताछ कर रही है। क्योंकि पुलिस पहले बहुत ही प्यार से पेश आती है, उसके बाद जब खर्चा पानी देती है तो अच्छे अच्छे बोलने लगते हैं, मुर्दे भी बोल उठते हैं पुलिस की पूछताछ से। तो बहरहाल अभी हम इनको किनारे करते हैं, इनके जो होगा वो हम आपको पहले बाद में बताएंगे, लेकिन आपको बता दें कि आज जो है पंद्रह तारीख है और आज ड्रोन कैमरे से तलाश करवाई जाएगी। जो कछार का इलाका है, पूरा इलाका ड्रोन कैमरे से तलाश करवाया जाएगा। सुनने में आया है कि पीएससी की टीमों को भी बुलाया गया है और क्राइम ब्रांच की टीम को भी बुलाया गया है, क्योंकि मामला यहाँ पर बहुत ही गंभीर होता जा रहा है। एक चौदह साल का लड़का खेतों की रखवाली करने के लिए रात के आठ बजे, वो भी जब आंधी पानी आ रहा था, ऐसे समय पर तीन लोग एक नाव में बैठते हैं और अगली अगली जब सुबह होती है तो दो लोग घर वापस आते हैं, लेकिन एक लड़का जो अंकित पांडे है वो घर वापस नहीं आता है। उसके बाद उसकी तलाश शुरू होती है। तलाश करने के बाद जब दोनों लोगों से पूछा जाता है कि लड़का रात को आपके साथ गया था, वापस क्यों नहीं आया, तो दोनों लोग बताते हैं कि वो राप्ती नदी के दूसरे छोर पर उतर गया था और जहां पर उसका अंटा बना हुआ है, यानी जहां पर उसका खेत है, वो अपनी खेत की तरफ चला गया था, हम लोग अपनी खेत की तरफ चले हुए चले गए थे। तो यही बात पुलिस को भी बताई गई है, यही बात मीडिया को बताई गई है, यही बात गांव वालों को बताई गई है। हालांकि पूरे गांव के लोगों ने तलाश किया है, लोग थक चुके हैं, एक एक इंच जगह तलाश की गई है, वो भी ऐसे इलाके में जहां पर कटीली झाड़ियां हैं, कटीले पौधे हैं, देखने से ही वो इलाका इतना डरावना लगता है। तो वहां पर गांव वाले भी, आ, मैं आपको लेकर चलता हूं और दिखाता हूं कि श्रावस्ती की इकौना पुलिस की जितनी तारीफ़ की जाए कम है। ऐसे ऐसे रास्तों से पुलिस को गुजरना पड़ रहा है, बरसात भी हो रही है, चारों तरफ कटीले तार लगे हुए हैं और छुट्टा जानवर यहाँ पर देखिए हमको ही मारने आ रहा है, हमको ही मारने आ रहा है। हट जाता हूँ नहीं तो कैमरा वैमरा तोड़ देगा। देखिए तो इस तरीके के रास्ते से होकर के पुलिस को गुजरना पड़ रहा है, क्योंकि पुलिस को कहीं ना कहीं लगता है कि अगर हो सकता है उसे किसी जहरीले जीव जंतु ने काट लिया हो, जंगली जीव जंतु उसको कहीं उठा ले गया हो, घायल कर दिया हो, तो कम से कम वो घायल अवस्था में पड़ा हो तो मिल जाए। यानी हम लोग यही सोचते हैं कि इनका लड़का जो है जीवित मिल जाए। तो एक एक जगह पर देखिए किस तरीके से रास्ते हैं, पैर रखने का जगह भी नहीं है। हमारा चप्पल तो नदी के किनारे ही छूट गया है, नंगे पैर में चल रहा हूँ।
यहाँ पर हम पहुँचे हैं सबसे आखिरी में। ये वो ग्रामीण है, ये वो किसान है और जो खेत है ये अंकित पांडे का खेत है। अंकित पांडे को यहीं पर आना था और यहाँ के गांव वालों से जब पूछा गया तो यहाँ के गांव वाले बिल्कुल ही इनकार कर रहे हैं, कह रहे हैं उस रात में लड़का यहाँ पर आया ही नहीं है। ये तो अजीब व गरीब बात हो गई। जब लड़का यहाँ आता है तो इन लोगों से हाल चाल पूछता है। पहली बात तो बहुत ही हिम्मती लड़का है कि रात के नौ दस बजे इतने बीहड़ इलाके में, इतने राप्ती नदी के कछार वाले इलाके में चला जाता है और वो भी तेरह तारीख की रात को जब इतनी आंधी आ रही थी तब चला गया, तो ये तो सोचने वाली बात हो गई। लेकिन जब यहाँ पहुँचता है तो मोबाइल में जो टार्च होता है वो जला के पहुँचता है, हाल चाल पूछता है और अपने अंटे पर जा कर के सोता है। रात भर रखवाली करता है, जानवरों को हकालता है, सुबह चाय पानी पीने के लिए, खाना खाने के लिए घर चला जाता है। लेकिन यहाँ पर पहुँच जब इकौना की पुलिस ने लोगों से पूछताछ की तो लोगों का कहना है कि उस रात को अंकित पांडे यहाँ पर आया ही नहीं है। बहुत ही अजीब व गरीब माहौल हो गया है, बहुत ही दिमाग ख़राब करने वाला बात, यानी यहाँ पर दिमाग ख़राब करने वाली बात हो गई है कि पूरे गांव के लोगों का कहना है कि अंकित आया ही नहीं, बल्कि पूरे गांव में खाली दो लोग ऐसे हैं जो कह रहे हैं उन्होंने अंकित को राप्ती नदी के दूसरे छोर पर देखा है। बहरहाल आप लोग जुड़े रहिए ग्रेट श्रावस्ती चैनल के साथ में। श्रावस्ती की इकौना पुलिस ने दोनों लोगों को ले जा करके रात में क्या पूछताछ की है हम आपको बताएंगे। दस ग्यारह बजे का इंतज़ार कीजिए, दस ग्यारह बजे तक कोई ना कोई रिजल्ट सामने आएगा। अगर अंकित राप्ती नदी में डूबा होगा तो वो भी सामने आ जाएगा, अगर उसके साथ कोई अप्रिय घटना हुई है तो वो भी सामने आ जाएगा और पता चल जाएगा। ये मैं इनको दिखाना चाहूँगा, इनका नाम विनोद है, ये इसी गांव में रहते हैं और उस नाव में ये भी सवार थे। और इनसे जब हम पूछताछ करने जा रहे हैं, आप लोग इनका चेहरा देखिए। जैसे ही हम इनसे पूछताछ करने गए, इनके अंदर हड़बड़ी सवार हो गई, हड़बड़ाहट आ गई। यह बात पुलिस ने भी नोटिस की है और ये बात मैंने भी नोटिस की है। अगर सच्चाई है तो मेरी आंखों में आंखें डाल कर बताओ, अगर सच बोल रहे हो तो मेरी आंखों में आंखें डाल कर बताओ। देखिए मैंने इनसे पूछताछ की, देखिए कैसे ये भड़क गए, मतलब कैसे जो है ये हमसे आंखें नहीं मिला पा रहे हैं। यही नाव में बैठे हुए थे, इनके साथ में एक और लड़का था, दो लोग जो है अंकित के साथ में आए थे। बहरहाल श्रावस्ती की इकौना पुलिस 24 घंटे के अंदर इस बात का खुलासा कर देगी कि अंकित पांडे आखिरकार कहां पर है। जुड़े रहिए चैनल के साथ।